नमस्कार मित्रो मैं आज लेके आया हूँ आप लोगों के लिए अद्भुद जानकरी जो बेल और बेल पत्र के द्वारा प्राप्त होता है बेल ब्लड प्रेसर से लेकर सुगर तक को कंट्रोल में रखता है भगवान सिव का बेल प्रिय प्रसाद है यह बेल डाइप टीज, हाईप, परटिंसन, कोलेस्टराल और दिल से संबंधित बीमारियों को सही करने में बेल पत्र का सेवन बहुत ही थायदे मंद सादित होता है बेल का फ्राल पेट साथ करने के लिए जबज़स्ट फार्मूला है इसमें लैक्षे टेवी, लैक्षे टीव प्रोपरटीज होती है जो डाइजेस्टिव सिस्टम को दुरूस्त रखती है बेल पत्र में कई तरह के एंटी आक्सिडेंट पाए जाते हैं बड़े बुज़र्गों का मानना है कि बेल के रस्ट को हलके गुनगुने पानी में मिलाएं और इसमें सहद की कुछ गुंदे रालें इस गोल का नियमित सेमन करने से खूल साफ होने में मदद मिलती है और लोगों का कहना है कि बेल पत्र की मदद से सफेर दाग भी ठीक होता है बेल के गुंदे में सोरलिन नामक तत पाया जाता है जो त्वचा की धूप सहने की छमता बढ़ाता है साथ ही इसमें कैरोटीन भी पाया जाता है जो सफेर दाग फल के करने में मदद करता है बेल पत्र पित्र की समस्या खुजली और त्वचा के दाग धब्बों को भी दूर करने में सायक है इसके लिए बेल के रस में जीरा मिला कर पिये सिर और बालों से समस्या को भी बेल पत्र की सहायता से दूर किया जा सकता है इसके लिए बेल के पके हुए फल के छिलके ले उन्हें साफ करके उनमें तिल का तेल और कपूर मिलाए अब इस तेल को रोजोना सिर में लगाए इससे सिर में जू, ली, खत्म होने के अलाबा अन समस्याओं में भी फाइदा होता है हर बेल की तीन पत्ति को ब्रह्मा, विश्रू, महेश का रूप माना गया है दतया, बर्रा, विशला, जन्तो काटने पर जब जलन करता हो तो बेल पत्तियों का रस लगाने से वह तुरंत ठीक हो जाता है और भी अन जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्क्राइब और लाइक करें और कमेंट बाक्स में पूछे कि आपको कौन सी जानकारी चाहिए आपनी संकोच पूछ सकते हो बेल संबंधित जानकारी चाहिए